जैसे हम लोग एसिडिक स्ट्रेंथ में एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करने के लिए कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी को कंपेयर करते हैं कि जिस एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, जाहिर सी बात है उसकी इलेक्ट्रॉन पेयर को शेयर करने की टेंडेंसी कम होगी। अगर आपके पास ये चार कंपाउंड गिवन है और इसमें अपने को BASIC STRENGTH को कंपेयर करना है तो आप पहले, तीसरे और चौथे को तो कंपेयर कर पाओगे हाइब्रिडाइजेशन से। जैसे आप सभी को पता होगा कि अपने सिलेबस में पांच टाइप के नाइट्रोजनस बेस हैं जिनसे neet में सवाल आने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। हेलो बच्चों, जैसे आप सभी को पता ही होगा कि आपके neet EXAM में स्कोर को इंप्रूव करने के लिए हम लोग एक नई सीरीज को स्टार्ट किया है जिसके अंदर हम लोग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि फ्रीक्वेंटली neet EXAM में रिपीट होते हैं उनकी थियोरी को डिस्कस करने वाले हैं। और थियोरी को डिस्कस करने के बाद आप इस टॉपिक के सारे pyq neet में जो आए हुए हैं उनको बेहतरीन ढंग से सॉल्व कर पाएंगे। तो आज जिस टॉपिक को मैंने चूज किया है neet पॉइंट ऑफ व्यू से, उस टॉपिक का नाम है BASIC STRENGTH। और आप सभी को पता ही होगा कि BASIC STRENGTH के सबसे ज्यादातर सवाल देखने को मिलते हैं neet पॉइंट ऑफ व्यू के रिगार्डिंग। तो सबसे पहले जितनी भी थियरी पार्ट है उसको मैं डिस्कस करूंगा और इसी थियरी के अंदर मैंने सारे पीवाईक्यूज को भी इंक्लूड कर लिया है जिससे कि आपका टॉपिक बहुत अच्छे से हो जाए और आपको कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। और नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा कि कौन सा नेक्स्ट टॉपिक है जिस पर आपको चर्चा देखनी है। आइए सबसे पहले BASIC STRENGTH को स्टार्ट करते हैं, ध्यान से बोर्ड पर समझिएगा। अगर मैं सबसे पहले BASIC STRENGTH की बात करता हूं तो जैसे आप सभी को पता ही होगा कि एसिडिक स्ट्रेंथ में क्योंकि हम लोग बात किया करते थे एसिड और कॉन्जुगेट बेस की, यहां पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं बेस की और बेस के साथ आपका कॉरस्पॉन्डिंग कॉन्जुगेट एसिड रहा होगा। यानी मैं अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की बात करता हूं, इक्विलिब्रियम एक्सप्रेशन की बात करता हूं, तो जैसे आप सभी को पता होगा कि इक्विलिब्रियम एक्सप्रेशन लिखने का तरीका क्या होता था कि हम लोग जो प्रोडक्ट होता था उसकी कॉन्सेंट्रेशन लिखते थे और उसको डिवाइड कर देते थे रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन से। जैसे हम लोग एसिडिक स्ट्रेंथ में एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करने के लिए कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी को कंपेयर करते हैं, सिमिलरली BASIC STRENGTH में भी आपको कॉरस्पॉन्डिंग कॉन्जुगेट एसिड की स्टेबिलिटी को कंपेयर करना होता है। यानी अगर मैं मोटा मोटी तौर पर बात करता हूं तो आप ये बोल सकते हैं कि BASIC STRENGTH का जो पोटेंशियल है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा केबी के और इसकी वैल्यू इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी पीकेबी के। यानी अगर कोई कंपाउंड एक अच्छा बेस है तो यानी उसके केबी की वैल्यू ज्यादा होगी, उसके पीकेबी की वैल्यू कम रही होगी। अब इसी के रिलेटेड कुछ कंपाउंड्स होते हैं, कुछ थ्योरी है जिसको मैं डिस्कस कर लेता हूं, ध्यान से बोर्ड पर समझिएगा। और जितने भी मैं पॉइंट आपको बताता जा रहा हूं, मेक श्योर आप इनको सीक्वेंस वाइज अप्लाई करते हुए चलेंगे। जैसे अगर मैं बात करता हूं कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिन पर आपकी BASIC STRENGTH डिपेंड करती है, तो सबसे पहला फैक्टर जो आप सभी को चेक करना होता है उस concept का या उस टॉपिक का नाम होता है हाइब्रिडाइजेशन, या आप उसको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कह सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जिस एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, जाहिर सी बात है उसकी इलेक्ट्रॉन पेयर को शेयर करने की टेंडेंसी कम होगी, यानी उसकी BASIC STRENGTH ज्यादा होने वाली है। सिंपल तौर पर अगर एग्जांपल लूं तो आपके सामने अमोनिया और पानी है, आप सभी को पता है नाइट्रोजन पर लोन पेयर है, ऑक्सीजन पर लोन पेयर है, तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव आपका ऑक्सीजन है, तो जाहिर सी बात है अमोनिया की BASIC STRENGTH वाटर के मुकाबले ज्यादा होगी।
वहीं अगर मैं और नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स की बात करता हूं तो आप इनकी हाइब्रिडाइजेशन निकाल के इनकी BASIC STRENGTH का सवाल बहुत अच्छे ढंग से neet में सॉल्व कर पाएंगे। जैसे आपके पास ये तीन कंपाउंड गिवन है, ध्यान से समझिएगा बोर्ड पर। अगर मैं पहले कंपाउंड की बात करता हूं तो आप देख पा रहे हो कि नाइट्रोजन यहां पर sp3 है और हाइब्रिडाइजेशन निकालना I think आप सभी को आता होगा, अगर नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में बताना, एक सेक्शन उस पर भी लेंगे। उसके बाद आपका नाइट्रोजन क्या होता है भाई, sp2 होगा, और उसके बाद आपका नाइट्रोजन क्या होगा, sp होगा। यानी जैसे जैसे परसेंटेज एस करेक्टर बढ़ता है वैसे वैसे आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है, यानी इलेक्ट्रॉन को शेयर करने की टेंडेंसी घटती है, आपका BASIC STRENGTH वाला पार्ट कमजोर पड़ जाएगा, वीक हो जाएगा। यानी इन तीनों में अगर BASIC STRENGTH की बात करेंगे तो ये आपका स्ट्रॉन्गर बेस होगा और ये आपका एक वीक बेस है। सिमिलर कंपैरिजन आप इन दोनों मॉलिक्यूल में कर सकते हो। ये मॉलिक्यूल बहुत इंपॉर्टेंट है neet पॉइंट ऑफ व्यू से। कंपाउंड का नाम होता है एनिलीन, यानी यहां पर नाइट्रोजन sp2 है, यहां नाइट्रोजन sp3 है, और sp3 वाला नाइट्रोजन ऑलवेज sp2 वाले से ज्यादा बेसिक रहेगा। अगर मान लीजिए ये concept काम ना आए, अगर आप हाइब्रिडाइजेशन से कंपेयर ना कर पाओ, तो हम लोग सेकंड प्रॉपर्टी पर बढ़ते हैं जिसका नाम होता है रेजोनेंस। रेजोनेंस का मतलब सर, रेजोनेंस का सिंपल सा अर्थ है अगर कोई नाइट्रोजन का लोन पेयर, और मैं बता दूं कि आपके सिलेबस में जो बेसिसिटी है वो मेनली नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स की है, अगर कभी भी कोई भी नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में चला जाता है, इसका मतलब वो डीलोकलाइज्ड लोन पेयर है, और अगर वो डीलोकलाइज्ड लोन पेयर है यानी उसकी अवेलेबिलिटी उस पर्टिकुलर एटम पर क्या होगी, कम होगी। यानी जो लोन पेयर रेजोनेंस में रहेगा, जो लोकलाइज्ड लोन पेयर होगा वो आपका मोर बेसिक होगा, और जो रेजोनेंस में जा रहा है जिसको डीलोकलाइज बोल रहे हैं वो आपका लेस बेसिक होगा। जैसे आप पहला एग्जांपल देख पा रहे हो, अगर आपके पास ये चार कंपाउंड गिवन है और इसमें अपने को BASIC STRENGTH को कंपेयर करना है तो आप पहले, तीसरे और चौथे को तो कंपेयर कर पाओगे हाइब्रिडाइजेशन से, पर अगर आप सेकंड और थर्ड को कंपेयर करना चाहते हैं तो आपको यहां पर BASIC STRENGTH को कंपेयर करने के लिए रेजोनेंस का सहारा लेना पड़ेगा। अगर आप सेकंड कंपाउंड को ध्यान से देखो तो इसमें नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस कर रहा है पाई बॉन्ड के साथ, मतलब ये लोन पेयर आपका कैसा है, डीलोकलाइज्ड है, तो इसकी कंपेरेटिव तौर पर BASIC STRENGTH कम होगी, किसके मुकाबले, लोकलाइज्ड लोन पेयर के मुकाबले। और ध्यान रखिएगा रेजोनेंस का फंडा तभी लगाएंगे जब हाइब्रिडाइजेशन काम नहीं कर रहा होगा। तीसरे फंडे पर आते हैं, उससे पहले एक और एग्जांपल है, ये भी neet पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी को पता है एक पायरिडीन है और एक आपके पास एनिलीन है। कहने को दोनों जगह नाइट्रोजन sp2 है, पर डिफरेंस दोनों में यह है कि पायरिडीन का लोन पेयर लोकलाइज्ड है और एनिलीन का लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है, यानी पायरिडीन जो होगा वो आपका मोर बेसिक होगा एज कंपेयर टू एनिलीन। इसके अलावा अगर मान लो आपके पास एक कंपाउंड गिवन हो एनिलीन और उसकी BASIC STRENGTH कंपेयर करनी पड़े पायरोल के साथ, क्योंकि एक बार neet का सवाल आ चुका है कि compare the basic strength of pyridine, aniline और पायरोल, तो अगर आपको एनिलीन और पायरोल की BASIC STRENGTH को कंपेयर करना है तो ना तो आप हाइब्रिडाइजेशन का फंडा लगा पाओगे, ना ही आप यहां पर चर्चा कर पाओगे रेजोनेंस की, क्योंकि दोनों में ही दोनों फैक्टर कॉमन है। आइए मैं बता देता हूं कैसे। जैसे ये आपका कौन सा मॉलिक्यूल है, this is your aniline, ये आपके पास एनिलीन है और ये आपके पास है जी पायरोल। अब एक बार ध्यान से बोर्ड पर समझना, अगर एनिलीन और पायरोल की बात करें तो यहां दोनों में ही नाइट्रोजन sp2 है और दोनों का ही लोन पेयर रेजोनेंस कर रहा है। इसका मतलब ना तो मैं लगा पाऊंगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ना ही मैं लगा पाऊंगा यहां पर हाइब्रिडाइजेशन और ना ही मैं लगा पाऊंगा यहां पर रेजोनेंस। तो तीसरा फंडा जो आपको चेक करना होता है that is aromaticity. I hope आपने goc में उसको बखूबी पढ़ा होगा। एरोमेटिसिटी का सीधा सा अर्थ यह है कि जो लोन पेयर एरोमेटिक सिस्टम का पार्ट होता है उसकी शेयरिंग टेंडेंसी हमेशा कम होगी, और जो लोन पेयर एरोमेटिक सिस्टम में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है उसकी BASIC STRENGTH ज्यादा होगी। जैसे दोनों एग्जांपल को समझते आइए बोर्ड पर। अगर मान लो आपके पास एक एनिलीन का मॉलिक्यूल है, दूसरा आपके पास पायरोल है, तो मैंने आपको कहा कि कहने को एनिलीन और पायरोल दोनों ही एरोमेटिक है, बट बेसिक डिफरेंस इन दोनों में यह है कि एनिलीन के लोन पेयर का कोई रोल नहीं है एरोमेटिसिटी में, बट पायरोल पर जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है that is participating in your aromaticity. और जो लोन पेयर एरोमेटिक सिस्टम का पार्ट होता है वो हमेशा लेस बेसिक होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर मान लो उसने अपना लोन पेयर H plus को डोनेट किया, H plus के साथ शेयर किया, तो वो अपनी एरोमेटिसिटी को लूज कर देगा, क्योंकि ओरिजिनल मॉलिक्यूल में जो एरोमेटिसिटी आ रही थी वो उसी लोन पेयर को मद्देनजर रखते हुए आ रही थी। ये आप कंपाउंड आपका एरोमेटिक है और आप सभी अच्छे से जानते हैं यहां नाइट्रोजन sp3 हो चुका है, यानी कंपाउंड आपका एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक कन्वर्ट हो चुका है, और ऐसा कभी भी मॉलिक्यूल अफोर्ड करना नहीं चाहता। तो अगर जो लोन पेयर एरोमेटिक सिस्टम के पार्ट होंगे वो हमेशा लेस बेसिक होंगे, और जो आपके एरोमेटिक सिस्टम के पार्ट नहीं होंगे वो हमेशा ज्यादा बेसिक होंगे। और नंबर फोर्थ प्रॉपर्टी जो आप यहां पर चेक करेंगे, उस नंबर फोर्थ प्रॉपर्टी का नाम होता है इंडक्टिव इफेक्ट, जो कि आप सभी अच्छे से जानते हैं कि इंडक्टिव इफेक्ट बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे प्लस आई वाले ग्रुप बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपकी BASIC STRENGTH बढ़ेगी। और विड्रॉइंग वाले ग्रुप्स के मुकाबले अगर बात करें, जितने भी आपके पास विड्रॉइंग वाले ग्रुप्स होंगे उनको अगर आप बढ़ाते जाओगे तो आपकी BASIC STRENGTH कम होती जाएगी। तो ये चार फैक्टर आपको बखूबी ध्यान रखने हैं। हाइब्रिडाइजेशन का फंडा, उसके बाद आपके पास चर्चा की जाती है किसकी, रेजोनेंस की, फिर एरोमेटिसिटी और लास्ट में आता है इंडक्टिव। उसी के अलावा कुछ टाइप के और सवाल जो neet में आते हैं BASIC STRENGTH से रिलेटेड, वो आते हैं आपके नाइट्रोजनस बेस से रिगार्डिंग सवाल आते हैं। जैसे आप सभी को पता होगा कि अपने सिलेबस में पांच टाइप के नाइट्रोजनस बेस हैं जिनसे neet में सवाल आने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं और प्रीवियस ईयर में आ भी रखे हैं। जिसमें सबसे पहला केस कौन सा है भाई, एलिफेटिक अमाइन का, दूसरा एरोमेटिक अमाइन का, तीसरा अमाइड का, चौथा एमिडीन का और पांचवा केस होता है ग्वानिडीन का। आइए एक एक करके सभी को डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें neet पॉइंट ऑफ व्यू से पहला केस तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें एलिफेटिक अमाइंस की BASIC STRENGTH की चर्चा एग्जामिनर आपसे कर सकता है। आइए मैं आपको बता देता हूं। आप सभी को पता होना चाहिए कि अगर एलिफेटिक अमाइंस की BASIC STRENGTH को कंपेयर किया जाए तो आपके पास एक तो क्या होता है, अमोनिया है नॉर्मल, एक आपका वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री अमाइन है। तो ये आप सभी को अच्छे से पता होगा कि अगर आप कंपेयर करना चाहते हैं BASIC STRENGTH को एलिफेटिक अमीन्स में, तो ये ऑर्डर आपने ncert में जरूर पढ़ा होगा, अमाइंस वाले चैप्टर में मेंशन्ड है।
अगर आप आर को मिथाइल रखते हो तो 2 डिग्री वाला अमाइन ज्यादा बेसिक होगा, followed by 1 degree, 3 degree and then normal ammonia. अगर आप आर को इथाइल रख देते हो तो यहां पर 2 डिग्री तो अभी भी ज्यादा बेसिक है, followed by 3 degree, 1 degree and then ammonia. Ammonia को सबसे पीछे इसलिए रखा गया है क्योंकि एलिफेटिक अमीन्स में BASIC STRENGTH के अंदर दो फैक्टर काम करते हैं, एक तो होता है इंडक्टिव और दूसरा होता है आपका हाइड्रेशन, या आप हाइड्रोफोबिसिटी भी कह सकते हो। तो जैसे जैसे इंडक्टिव इफेक्ट बढ़ता जाता है वैसे वैसे आपका BASIC STRENGTH बढ़ती जाती है, और जैसे जैसे मॉलिक्यूल हाइड्रोफोबिक होता जाता है, उसका साइज बढ़ता जाता है, उसका सॉल्वेशन कम होगा, और जितना कम सॉल्वेशन होगा उसका हाइड्रेशन उतना ही कम होगा। इसलिए अमोनिया को सबसे पीछे रखने का मकसद यही होता है कि यहां पर किसी भी टाइप कंडक्टिव काम कर ही नहीं रहा, क्योंकि इसमें तो कोई एल्काइल चेन ही नहीं जुड़ी है, बाकी तीनों में तो क्या है, एल्काइल चेन है। इसके अलावा एक और बात ध्यान रखेंगे कि ये सारी बातें हम लोग कहां कर रहे हैं, एक्वस फेज में। भाई खुद ही बताओ, हाइड्रेशन का फंडा कहां लगेगा, हाइड्रेशन का फंडा कहां लगेगा, जब आपके पास सॉल्वेंट क्या होगा, पानी होगा। अगर ये सारी चर्चा एग्जामिनर गैस फेज में कर दे तो वहां पर किसी भी टाइप का हाइड्रेशन काम नहीं करेगा, उत्तर सिर्फ और सिर्फ इंडक्टिव के बेसिस पर आएगा, यानी 3 डिग्री अमाइन ज्यादा बेसिक होगा और लास्ट में कौन आएगा, अमोनिया। अब चंपू कहेगा सर अगर आपने को सॉल्वेंट मेंशन ना हो या मीडियम मेंशन ना हो तो क्या करेंगे, तो आप वाटर को ही by default as a medium मान के आंसर को टिक करके आएंगे depending upon the alkyl chain. ये तो आपका हो गया है जी एलिफेटिक अमाइन का केस। अगर एरोमेटिक अमाइन की बात करें तो सबसे पहले यही समझना जरूरी है कि क्यों एरोमेटिक अमाइन की BASIC STRENGTH एलिफेटिक के मुकाबले कम होती है। तो आप सभी जानते हैं एलिफेटिक अमाइन में कोई रेजोनेंस देखने को नहीं मिलेगा, बट एरोमेटिक अमाइन में नाइट्रोजन का लोन पेयर बेंजीन के साथ रेजोनेंस करता है, और अभी मैंने बताया कि जो लोन पेयर रेजोनेंस में जाएगा वो आपका क्या होगा, लेस बेसिक होगा। तो एरोमेटिक अमाइंस में जो आपको बात ध्यान रखने वो ये है, जैसे आपने एसिडिक स्ट्रेंथ में पढ़ा था एसआईआर, यहां पर एक फंडा आता है जिसको बोलते हैं सॉल्वेशन इफेक्ट, या कई बार उसको स्टेरिक इनहिबिशन इन प्रोटोनेशन भी कहा जाता है। तो मेन बात क्या ध्यान रखेंगे, अगर कोई भी बल्कि ग्रुप आपको नजर आया ऑर्थो पोजीशन पर विद रिस्पेक्ट टू NH2, तो वहां पर अपन किसकी बात करेंगे, एसआईपी की, यानी उन जैसे कंपाउंड्स की BASIC STRENGTH हमेशा उनके रिलेटिव काउंटर पार्ट से हमेशा क्या होगी, कम होगी। रिलेटिव काउंटर पार्ट का कहने का मतलब अगर एक बार ऑर्थो पर लगा, एक बार मेटा पर, एक बार पैरा पर, एक बार नॉर्मल एनिलीन दिया हुआ है, तो उनके रिस्पेक्टिव में अगर बात करेंगे तो ऑर्थो वाले में आपको कम देखने को मिलेगी। वहीं अगर मैं अमाइड के केस की बात करूं, वहीं अगर मैं अमाइड के केस की बात करूं तो अमाइड में भी नाइट्रोजन है, और इस बात का ध्यान आपको खासा रखना है कि अमाइड की BASIC STRENGTH सबसे कम होती है, क्योंकि अमाइड में नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस करता है, एरोमेटिक वाले अमाइन में भी रेजोनेंस होता ही है, बट दोनों में डिफरेंस किस चीज का है वो ये है कि एरोमेटिक वाले केस में जो रेजोनेंस हो रहा है उसमें नाइट्रोजन का लोन पेयर या नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन पर शिफ्ट होती है, पर अमाइड वाले केस में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो नाइट्रोजन पर है वो सिर्फ नाइट्रोजन पर नहीं है, वो डिलोकलाइज करके ऑक्सीजन तक भी जाता है। और आपको पता है कार्बन और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन की ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, इसका मतलब अमाइड में एक्सटेंट ऑफ रेजोनेंस एरोमेटिक के मुकाबले भी ज्यादा होगा, तो नॉर्मली अमाइड्स की BASIC STRENGTH सबसे कम हुआ करती है, इसलिए सबसे पहले एलिफेटिक आते हैं, फिर एरोमेटिक और लास्ट में आपके अमाइड आते हैं। वहीं जो एक नया टर्म आज आप पढ़ने जा रहे हो, वैसे शायद आपने पढ़ा भी होगा, इन जैसे कंपाउंड्स को एमिडीन कहा जाता है। एमिडीन का मतलब कभी भी आपको इस जैसी कोई यूनिट दिखाई दे जाए तो इसको हम लोग एमिडीन का नाम देते हैं। स्पेसिफिकली जो मैंने केस लिया हुआ है उस कंपाउंड का नाम होता है इथेन एमिडीन, क्योंकि वहां पर दो कार्बन आपको दिखाई दे रहे होंगे। अब यहां पर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस है, इधर समझिए ध्यान से, आपके पास इस पूरे कंपाउंड में दो टाइप के नाइट्रोजन है जिनको मैंने ए और बी बोला है। अब अगर दोनों को रिलेटिव कंपेयर करें तो आपको पता है कि ए वाला नाइट्रोजन ज्यादा बेसिक होगा बी वाले के मुकाबले, क्योंकि पहली बात तो ये लोन पेयर लोकलाइज्ड है और दूसरी बात यह है कि जो दूसरा डीलोकलाइज्ड लोन पेयर है वो रेजोनेंस करके इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा रहा होगा। यानी अगर आपको इन जैसे मॉलिक्यूल में BASIC STRENGTH देखनी पड़े तो हमेशा ए वाला बी से ज्यादा बेसिक होगा। अब रहा सवाल इनका रिलेटिव कंपैरिजन का, मतलब सर अगर मैं एमिडीन को कंपेयर करता हूं एरोमेटिक, एलिफेटिक और अमाइड के साथ, तो एक बात और ध्यान रखेंगे कि एमिडीन जो होते हैं वो एरोमेटिक, एलिफेटिक और अमाइड तीनों से ही ज्यादा बेसिक है, क्योंकि एमिडीन्स के केस में जो कॉरस्पॉन्डिंग कॉन्जुगेट एसिड बनेगा वो दो इक्विवेलेंट आरएस से स्टेबलाइज होगा। क्योंकि आपने क्या किया, इस कंपाउंड को H प्लस खिलाया तो this is your conjugate acid, ये कॉरस्पॉन्डिंग क्या जनरेट किया हमने, this is your conjugate acid, और आप देख पा रहे हो कि इस कॉन्जुगेट एसिड में इक्विवेलेंट आरएस बन रहे हैं, दो इक्विवेलेंट आरएस का फॉर्मेशन है, इसलिए एमिडीन्स की BASIC STRENGTH आपकी एलिफेटिक से भी ज्यादा रहेगी। और एमिडीन से ही मिलता जुलता एक और बेस होता है जिसको स्पेसिफिक तौर पर कहा जाता है ग्वानिडीन। ये सेम यूनिट आपने कार्बोहाइड्रेट वाले चैप्टर में या अगर बायोमोलिक्यूल्स वाले चैप्टर की बात करें तो जिसमें अमीनो एसिड की चर्चा होती है, वहां पर भी एक अमीनो एसिड में आपने सेम यूनिट देखी होगी। मुझे जरूर से कमेंट सेक्शन में बताना हो कौन सा अमीनो एसिड है जिसके अंदर आपने ग्वानिडीन टाइप की यूनिट देखी हो, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना भाई। अब देखो ये आपके पास क्या है, ग्वानिडीन है। ग्वानिडीन में भी आप देख पा रहे हो कि इसका ये जो कॉरस्पॉन्डिंग कॉन्जुगेट एसिड मैं बना रहा हूं इसके अंदर भी स्टेबिलिटी आएगी, क्योंकि यहां पर तीन इक्विवेलेंट आरएस का फॉर्मेशन है। तो अगर नटशेल की बात करें, पूरे BASIC STRENGTH टॉपिक की बात करें, तो आपको इन जनरल दो टाइप के सवाल मिल सकते हैं। या तो आपको एलिफेटिक amines की BASIC STRENGTH का सवाल मिलेगा, या आपको एरोमेटिक amines की BASIC STRENGTH का सवाल मिलेगा, या फिर सभी केसेस को मिक्स करके, पांचों केसेस को मिक्स करके आपसे सवाल पूछा जा सकता है। और एक एग्जांपल जो आपको बहुत neet के लिए ध्यान रखना है वो कौन सा है, एक तो एलिफेटिक amines की BASIC STRENGTH 2 degree, 1 degree, 3 degree, और नंबर सेकंड पायरोल, इसके अलावा पायरिडीन और एनिलीन में रिलेटिव कंपैरिजन करना आपको आना चाहिए कि तीनों में ज्यादा बेसिक कौन होता है। सो आई होप कि आपको BASIC STRENGTH वाला पार्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, और जो जो चीजें neet पर्सपेक्टिव से आपको सवाल सॉल्व करने में हेल्प करेगी वो सारी चर्चा मैं सेशन में कर चुका हूं। तो जल्दी मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट सेशन में। Till then keep preparing and all the very best.